Hello dear students, friction neet के लिए एक अच्छा सा question. In the given arrangements the maximum value, important word है, मैक्सिमम वैल्यू पूछ रहा है, maximum value of F for which there is no relative motion between two, between the blocks, मतलब वो दोनों साथ साथ चले, मूव टुगेदर। इसका मतलब है no relative motion between the block का मतलब दोनों ब्लॉक के बिटवीन रिलेटिव मोशन नहीं, मतलब मूव टुगेदर, एक साथ साथ चले। ये चार चॉइस दे रखी है। तो भाई इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें? तो देखो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना हो तो सॉल्यूशन देखो, यहाँ पर ये सरफेस स्मूथ है, फ्रिक्शन लेस है, और यहाँ पर friction, friction है, है ना। तो सबसे पहला स्टेप है आपको स्टेप नंबर वन, सबसे पहले देखो कि कौन सा ब्लॉक केवल friction से चल सकता है। सबसे पहले देखो कि कौन सा ब्लॉक केवल friction से ही चल सकता है। तो आंसर है इसका block M two. Step two, block M two का friction फोर्स फाइंड करो एंड जो ब्लॉक केवल friction से ही चल सकता है उस ब्लॉक का मैक्सिमम एक्सेलरेशन फाइंड करो। समझते हैं? अब देखो इसमें डायरेक्शन दिखाना बहुत इंपॉर्टेंट है।
डायरेक्शन कैसे दिखाएं, बड़ा आसान होता है। देखो ग्राउंड फ्रेम से देख रहे हैं तो इस पर फोर्स लग रहा है ऐसे, और इस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा। लेकिन हमें जब इन दोनों के बिटवीन friction देखना है, यहाँ पे friction देखना है, तो इन दोनों के बिटवीन देखना है तो रिलेटिव मोशन पर ध्यान देना है। ब्लॉक इसे बी के लेता हूं, इसे ब्लॉक ए के लेता हूं। ब्लॉक बी पर बैठकर आप ए के मोशन को देखो। अगर मैं बी पर बैठकर इस ए के मोशन को देखूं तो बी के रेस्पेक्ट में ए आगे की तरफ भाग रहा होगा, बी अगर बी के रेस्पेक्ट में ए अगर आगे भाग रहा होगा तो इसमें रिलेटिव मोशन का अपोज करने के लिए friction फोर्स पीछे लगाना पड़ेगा ए पर। अगर मैं बी पर देखूं कि बी पर कितना फोर्स लगेगा, क्योंकि friction force always action reaction pair. अगर बी ए पर friction फोर्स पीछे लगा रहा है तो ए बी पर आगे तरफ लगाएगा। फिर भी ए पर बैठकर बी को देखो तो बेटा ए तो आगे भाग रहा है, तो ए के ए जब बी को देख रहा होगा तो ए को लगेगा कि बी पीछे छूट रहा है। अगर बी पी, पी, बी पीछे छूट रहा है तो बी में रिलेटिव मोशन पीछे की तरफ है, तो ए बी पे जो friction फोर्स लगाएगा वो रिलेटिव मोशन का अपोज करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए उसको आगे की तरफ लगाएगा। तो बी पर friction फोर्स आगे की तरफ लगेगा। जैसे अगर मैं दिखाना चाहूं इसको डायग्राम में तो देखो ये ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक ए, इसका मास एम वन है, इस पर ये फोर्स तो लग ही रहा है, लेकिन इधर की तरफ इसमें friction फोर्स लग रहा है ये, और इसे F वन कह देता हूं, और ये लगाया है ड्यू टू बी ने, ड्यू टू बी। और जो बी पे लग रहा है ये तो सरफेस है और ये एम टू ब्लॉक है, तो बी पे लग रहा है यहां पर ऐसे F वन। ये ए और बी के बिटवीन लग रहा है। देखो बी सरफेस जो है, मैंने ये जो बी है, बी ए और बी के बिटवीन सरफेस पे लग रहा है। यहाँ पे तो कोई friction है ही नहीं है, क्योंकि ये सरफेस कैसा है, स्मूथ है। देखो म्यू जीरो इधर रखा है, यहाँ पे तो friction है ही नहीं है। तो ऐसा तो केवल बी वाला ब्लॉक ही तो किससे चल रहा है बेटा, ब्लॉक एम टू जिसका मास एम टू है वो friction से चल रहा है, है ना। तो लेकिन ये friction जो लग रहा है वो एम वन एम टू के बिटवीन लग रहा है, तो एम वन एम टू के बिटवीन ही नॉर्मल रिएक्शन पे ध्यान देना है, है ना। क्योंकि बच्चे सोचते हैं कि एम टू पे लग रहा है तो नॉर्मल रिएक्शन वो क्या कर लेते हैं, एन टू का निकाल लेते हैं, यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन निकाल लेते हैं, गलत हो जाएगा। ये जो friction फोर्स लगा वो कौन से दो ब्लॉक के बिटवीन लगा, एम वन एम टू या ब्लॉक बी और ग्राउंड के बिटवीन। तो मैं कहूंगा ये एम वन एम टू के बिटवीन लग रहा है। देखो ये वाला F वन है ना, ये मैंने यहाँ लगाया है बेटा, यहाँ दिख रहा है, ये यहाँ लगाया और ये यहाँ लगाया है भाई, समझ में आया? ठीक, क्योंकि ब्लॉक ए इसके ऊपर ही तो रखा था इस जगह पर, ऐसे थोड़ा सा अगर इमेजिन कर लोगे तो ऐसे रखा था ऊपर, तो बिटवीन तो लग गया, ठीक भाई। तो इसीलिए हम नॉर्मल रिएक्शन जो निकालेंगे वो बिटवीन एम वन एम टू निकालेंगे, बस ये ध्यान रखना। तो ये निकाल लो नॉर्मल रिएक्शन, एम वन का जो मास है वो एम वन जी है और नॉर्मल रिएक्शन ये एन वन है। और ये फोर्स इक्वल एंड अपोजिट होते हैं, क्यों होते हैं समझ में आया? ये एफ वन एफ वन क्यों दिखाया? क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स हमेशा दो कॉन्टेक्ट सरफेस के बिटवीन एक्शन रिएक्शन पेयर होता है। ठीक ठीक साहब, चलो ये भी बात क्लियर हो गई। तो एफ वन की वैल्यू निकालूं मैं अगर हम, तो F one is equal to mu N one, mu N one, mu देखो यहाँ पे म्यू है तो मैं कहूंगा म्यू एम वन जी, ये एफ वन हो गया। लेकिन कौन सा ब्लॉक का हमें मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकालना है, उस ब्लॉक का मैक्सिमम एक्सेलरेशन फाइंड आउट करो जो केवल किससे चल सकता है, फ्रिक्शन से चल सकता है। अब फ्रिक्शन से कौन चल, चल, चल सकता है, ये या ये, तो ये, तो इसीलिए इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकालो बेटा, इसका, इसका मैक्सिमम एक्सेलरेशन फाइंड आउट करो इसका। तो इसका करेंगे तो नेट फोर्स इस ब्लॉक पर, net force on block B, net force on M two, वो एफ वन हो गया, क्योंकि यहाँ पे तो कोई फ्रिक्शन है ही नहीं है, इसीलिए net force on M two निकालें तो एम टू और एक्सेलरेशन मैक्सिमम है ए मैक्सिमम बराबर एफ वन, और यहां से A maximum M two A maximum is equal to F one की वैल्यू देखो ये है mu M one G, mu M one G, तो यहां से ए मैक्सिमम निकले आया आपका mu M one over M two G, इतना मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकले आया। अब जरा सोचो कि अगर ब्लॉक बी इतने मैक्सिमम एक्सेलरेशन से आगे चल सक, चल रहा है, है ना, तो मैक्सिमम एक्सेलरेशन से चल सकता है वो जो कि फ्रिक्शन चला सकता है। तो आप सोचो कि दोनों ब्लॉक कब तक साथ साथ रहेंगे, दोनों ब्लॉक तब तक ही साथ रहेंगे जब तक ए और बी में दोनों में मैक्सिमम एक्सेलरेशन इतना हो, है ना। तो अगर हम इसमें एक लाइन लिख दें इससे आगे कि M one M two, M one and M two blocks को साथ साथ चलाना है, को साथ साथ चलाना है तो चलाना है तो whole system that means M one plus M two का मैक्सिमम एक्सेलरेशन जो होना चाहिए वो ए मैक्सिमम That means mu M one over M two G होना चाहिए, होना चाहिए, चाहिए, ठीक है, चाहिए। यदि, यदि दोनों ब्लॉक, दोनों ब्लॉक साथ साथ चल रहे हैं, चल रहे हैं तो, तो होल सिस्टम, तो whole system six, sorry, M one plus M two K G का होगा। तो आगे वाले पेज पर करता हूँ। देखो ये सब लैंग्वेज मैं इसलिए लिख रहा हूँ जिससे आपको समझ में आए सब। देखो इस प्रोसेस पर आप ध्यान दीजिए, सारे क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन कभी भी दिखे आपको ऊपर वाले पोस्ट पर लग रहा है तो ये पूरा प्रोसेस आप पर कॉन्सेंट्रेट कर लोगे ना तो हर क्वेश्चन कर पाओगे आप एवरी। ठीक, जरा समझो, इसके ऊपर मैं बहुत सारे वीडियो बनाने वाला हूँ एक एक करके। ठीक, चलो आगे देखते हैं। अब पूरे सिस्टम को आप एक साथ चलाओगे तो पूरा सिस्टम देखें तो पूरा system M one plus M two का हो गया, और इस पर ये मैक्सिमम एक्सेलरेशन से चल रहा है तो फोर्स भी मैक्सिमम होगा ऐसे, है ना। तो ए, इसमें नेट फोर्स देखें, क्योंकि यहाँ पे तो friction है ही नहीं है, ये सरफेस पर रखा है, यहाँ पे कोई friction है नहीं है। तो net force on block, net force on whole system, पूरे सिस्टम पर अगर देखें तो वो है F मैक्सिमम, और नेट फोर्स कितना होता है M one plus M two, A maximum is equal to F maximum. अब मेरे को F मैक्सिमम ही तो फाइंड आउट करना है। देखो मेरे को क्या निकालना है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ F, है ना। तो मैक्सिमम फोर्स ऑफ F निकाल रहा हूँ, देखो ये रहा मैक्सिमम। तो F maximum is equal to M one plus M two, और ए मैक्सिमम की वैल्यू निकाली, देखो ये रही, ये रही। तो क्या लिखूँ, mu M one over M two G, तो इसे लिख सकते हैं म्यू एम वन जी, इस एम टू का इसमें डिवाइड कर लूँ, M one plus M two divided by M two, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं, देखो mu M one G M one upon M two plus one. तो देखो इतना मैक्सिमम फोर्स चाहिए बेटा हमें, ये देखो ये आंसर आ गया। देखो चॉइस देखते हैं, इसकी जो चॉइस है वो है third choice, mu M one G M one upon M two plus one. तो देखो यही आ रहा है हमारा, है ना। पढ़ते रहिए और खुश रहिए। और ऐसे ही अच्छी वीडियो के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थोड़ी सी इससे मेरे को हिम्मत आती है कि मैं ऐसी ही और वीडियो बनाऊं। पढ़ते रहिए और खुश रहिए।